तो एक हज़ार परसेंट सक्सेस है। <clears throat> एक लाख से ऊपर वोटों से जीत होगी दिया जी। और कोई बड़ी बात नहीं है कि सीएम भी बन जाए दिया जी।
वो पार्टी ने बहुत बढ़िया फैसला किया है और जनता इसको सर्वोपरि मान रही है। पार्टी का फैसला सबसे सर्वोपरि होता है। हम लोग तो दरी बिछाने वाले कार्यकर्ता हैं। जो भी यहाँ पर प्रत्याशी आता है, चाहे कैसा भी आवे, उसको जिता करके भेजते हैं, कमल का फूल खिला के भेजते हैं। हम
दिया कुमारी जी का यहाँ पर अब नाम सुझाया है पार्टी ने तो बहुत अच्छा है। कल से प्रसन्न है जनता हमारे क्षेत्र की। आतिशबाजी हुई है, मिठाई बांटी गई है, जीत भी सुनिश्चित है दिया कुमारी जी की।
राजस्थान के चुनावी रण में bjp ने अपने इकचालीस सूरमा उतार दिए हैं और कई बड़े परिवर्तन किए हैं। जयपुर के हम विद्याधरनगर सीट पर एक चौपाल कर रहे हैं, जिसके जरिए हम जनता से राय जानते हैं, क्योंकि यहाँ पर सांसद राजकुमारी दिया कुमारी को यहाँ पर टिकट दिया गया है, जबकि तीन बार के bjp के विधायक नरपत सिंह राजवी का टिकट कटा है। bjp का टिकट कहीं ना कहीं देखा जाए तो यहाँ पर bjp अपने आप को महफूज समझती है। राजपूत बहुमूल्य इलाका है और ऐसे में एक बार फिर राजपूत को ही उतारा गया है। आम जनता से जानते हैं क्या सोचते हैं वो इसके बारे में। bjp ने परिवर्तन किया है, परिवर्तन की बात bjp करती आ रही है, यात्रा निकाल रही है परिवर्तन यात्रा, लेकिन इस बार परिवर्तन टिकटॉक पर हो रहा है, दिया कुमारी को उतार दिया है, क्या कहेंगे?
बहुत अच्छा टिकट वितरण किया है पार्टी ने और यहाँ के कार्यकर्ता बहुत ही उत्साहित हैं। दिया कुमारी जी के समर्थन में हैं सभी। कल रात्रि को भी विद्याधरनगर विधानसभा के हजारों की संख्या में कार्यकर्ता उनके निवास स्थान पर पहुंचे थे, उनको शुभकामनाएं दी और अग्रिम जीत की बधाई भी दी।
क्यों कटा नरपत सिंह राजवी का? तीन बार के विधायक रहे फिर भी क्यों काट दिया bjp?
नरपत सिंह जी राजवी का ग्रास रूट पे और जो आम कार्यकर्ता था, भारतीय जनता पार्टी का पुराना कार्यकर्ता था, उन लोगों में विरोध था और ये सुना जाता था, लोगों से कहा, लोग कहते थे कि राजवी साहब हैं जो कार्यकर्ता की सुनते नहीं हैं, अगर कोई बंगले पे चला जाता है तो उसको प्रॉपर रेस्पॉन्स नहीं मिलता। और जब कार्यकर्ता और किसी विधायक, किसी मंत्री या किसी भी नेता के लिए काम करता है तो वो केवल दरी बिछाने के लिए तो है नहीं, वो कम से कम इतनी उम्मीद तो कर ही सकता है कि वो अपने आ, नेता के पास जाए तो उसके लिए कोई फोन वगैरह होने वाला है वो हो जाए, या उसका कोई काम अटक रहा है तो वो हो जाए।
बुजदिल नहीं हूँ, कमजोर आदमी नहीं हूँ।
बस इन सब चीज़ों को लेकर विरोध था। फिर एक सबसे बड़ा का, एक सबसे बड़ा कारण था, एक सबसे बड़ा कारण था कि दो हज़ार उन्नीस में अभी जो पिछले पार्षद चुनाव हुए, पार्षद चुनाव में नरपत सिंह जी राजवी ने पार्टी ने जो सिंबल दिया था, अपने उम्मीदवार उतारे भारतीय जनता पार्टी ने, उनके विरोध में अपने कैंडिडेट्स खड़े किए।
बोल के आया हूँ अच्छे से एकदम डंके की चोट।
जब आप खुद पार्टी के सिंबल पे, bjp के सिंबल पे जीत रहे हैं और पार्टी यहाँ जीत रही है, तो आपने उनका विरोध किया तो जायज सी बात थी, वो लोग भी आज विरोध करेंगे।
क्या लगता है ये परिवर्तन सक्सेस हो पाएगा, क्योंकि सेफ सीट bjp कही जाती है?
ये तो एक हज़ार परसेंट सक्सेस है। <clears throat> एक लाख से ऊपर वोटों से जीत होगी दिया जी।
और कोई बड़ी बात नहीं है कि CM भी बन जाए दिया जी rajasthan की। लोगों में चर्चा है, लायक भी हैं, डिजर्व करती हैं, डाउन टू अर्थ हैं, कोई जातिवाद का या किसी भी तरीके का कोई भी उन पर ठप्पा नहीं है किसी भी तरीके का, तो इसलिए एक लाख परसेंट जीता उनकी, लाख वोटों से ऊपर।
मतलब bjp ने रिस्क इसलिए लिया है क्योंकि जाटपुर राजपूत बहुमूल्य है, तो इसलिए
नहीं नहीं, रिस्क नहीं है, रिस्क नहीं है, सबसे सेफ सीट है ये तो rajasthan की, एक नंबर की सेफ सीट।
नहीं, उसी उसी हिसाब से कि भाई किसी और को उतारते तो शायद दिक्कत हो जाती, कहीं और उतारते दिया कुमारी जी को शायद दिक्कत होती, इसलिए
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, लोगों की मांग भी थी, लोगों की पसंद भी है दिया कुमारी जी, उनका होम टाउन है ये तो।
आपकी मांग थी क्या?
बिल्कुल थी।
लोग तो कह रहे हैं कि अचानक एक से नाम आया था, क्या कहेंगे आप?
अचानक तो वो कुछ भी नहीं है यहाँ भाई, लोगों में था ही रोष, जनता में रोष था ही। और अगर दिया कुमारी जी का यहाँ पर अब नाम सुझाया है पार्टी ने तो बहुत अच्छा है। कल से प्रसन्न है जनता हमारे क्षेत्र की, आतिशबाजी हुई है, मिठाई बांटी गई है, जीत भी सुनिश्चित है दिया कुमारी जी की।
किस तरह से देखते हैं इस परिवर्तन को? परिवर्तन ऐसा आया कि सरकार तो बाद में बनेगी, लेकिन उससे पहले यहाँ पर जो वर्तमान विधायक है उनके ही टिकट कट गए।
भारत माता की। मैं टीवी चैनल को ये बताना चाहता हूँ, धन्यवाद देना चाहता हूँ जिन्होंने ये मुहिम उठाई है। पार्टी ने जो फैसला किया है वो पार्टी ने बहुत बढ़िया फैसला किया है और जनता इसको सर्वोपरि मान रही है। पार्टी का फैसला सबसे सर्वोपरि होता है। हम लोग तो दरी बिछाने वाले कार्यकर्ता हैं। जो भी यहाँ पर प्रत्याशी आता है, चाहे कैसा भी आवे, उसको जिता करके भेजते हैं, कमल का फूल खिला के भेजते हैं। हम तो नमस्ते सदा वश चले के पक्के सबूत हैं। हम तो कोई तरह का ये नहीं चाहते कौन आया कौन नहीं आया, हमको तो पार्टी का असम्बल मिल गया, उसको जिता के भेजना होता है बस।
फिर टिकट कटा नरपत जी का, तीन बार के विधायक भैरव सिंह जी के दामाद, ऐसे कैसे?
ये पार्टी ने तय किया है। पार्टी में हमारे से भी बहुत बड़े बड़े समझदार आदमी बैठे हुए हैं, उन्होंने तय किया है किसको टिकट देना है किसको टिकट नहीं देना। हम तो कार्यकर्ता हैं, हम कार्यकर्ताओं का काम तो ये होता है कि जिताना, कमल का फूल खिलाना, वो हम दरी बिछा करके जो खड़े हैं, हम तो यह काम करते हैं। पार्टी किसको टिकट दे रही है ये ऊपर तय करता है।
क्या काम कितने, विकास कितनी देर हुई?
विकास विकास तो खूब होते हैं, विकास की कोई कमी नहीं होती, विधायक होता है सब अपने हिसाब से सब काम करते ही हैं।
कांग्रेस राज में भी खूब है।
कांग्रेस राज में भी खूब विकास हुआ है, सबने खूब विकास किया है। जनता विकास विकास को कुछ नहीं देखती, सब भूल जाती है। अब जब टिकट का टाइम आ गया है ना, उसमें विकास की गरिमा तो बाद में रहती है। सबसे पहले होता है ठप्पा किसको लगाना है, यहाँ पर सब bjp का आदमी जीतता है। और दिया कुमारी जी आ गई है तो सबको बड़ी संतुष्टि है।
और ये उनका क्षेत्र रहा है और बहुत शांत स्वभाव की है। और पहले दो बार जो सांसद और विधायक रही है ना, वहाँ का कार्यकाल देख करके सब आदमी बहुत खुश है। जो आता है हमारे लिए तो खुशी है, हमारा खुद का तो कोई काम होता नहीं है, होता है जो भगवान भरोसे हो जाता है, खत्म बस बात।
जनता के क्या इतने टाइम से काम नहीं हो रहे थे नरपत जी?
जनता के सब काम हो रहे थे, नरपत जी भी करा रहे थे, सीताराम जी सब करा रहे थे काम। काम तो होते हैं जो भगवान सोचता है उन्हीं के उन्हीं के होता है, जो उन्होंने सोच लिया मुझे सड़क बनानी तो वही सड़क बनती है।
अब आपको दिया कुमारी के सामने कांग्रेस का ऐसा कौन सा चेहरा है जो आपको लगता है कि टक्कर दे सकता है?
देखो हम तो एक ही टारगेट रखते हैं, अर्जुन की जैसे तीर। हमारा टारगेट तो यही है कि विद्याधर नगर विधानसभा से सीएम जाएगा तो सीएम जाएगा। हम सामने वाले देखते नहीं अड़ोस पड़ोस में कौन है। गाड़ी चलाना सीखते हैं तो यह बताता है सामने ध्यान रखना तो गाड़ी एक्सीडेंट नहीं होती। दूसरा टारगेट ये नहीं है कि बस सपा से कौन आएगा, सपा से कौन आएगा, उससे आपसे कौन आएगा। हमको तो यह टारगेट है कि bjp से कौन आया है, नाम नहीं देखते, कमल के फूल को वोट देना है हमको, तो नाम से वोट नहीं दे रहे हम तो। और उसकी छवि ज्यादा होती है तो उसको ज्यादा वोट मिल जाते हैं बस।
तो इस बार भी क्या बटन किस नाम पर दबेगा या छवि को देखकर या फिर पार्टी को देखकर?
कमल के फूल पे।
देखिए, छवि भी बढ़िया है और पार्टी का आदेश है। पार्टी के सिपा सालार हैं हम लोग, पार्टी के लिए काम करते आए हैं और करते रहेंगे। bjp की सीट ये एक सेफ सीट मानी जाती है और पिछली बार भी नरपत जी राजवी साहब थे, वो भी अच्छे एमएलए रहे हैं हमारे लिए। इस बार पार्टी ने फैसला लिया है, दिया कुमारी जी को उतारा है, हमारे लिए वो भी सर्वोपरि है।
अच्छा, आप इसको किस तरह से देखते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं वसुंधरा खेमे के करीब ही कहा जाता है। वसुंधरा के खेमे के इसमें राजवी साहब ही थे जो वर्तमान में विधायक थे, ठीक है, उनका टिकट कटना, दूसरे जो करीबी है उनका भी टिकट कटना, क्या मैडम के जो करीबियों को तवज्जो नहीं देना पार्टी में और आपके कार्यकर्ताओं में कुछ गालमेल तो नहीं हो रहा है?
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। पार्टी ने नए चेहरे बहुत उतारे हैं। एक माहौल ज़रूर कांग्रेसियों द्वारा तैयार किया गया है कि इस बार मैडम के आदमियों को अलग रखा गया है, इनको अलग रखा गया है। एक दो टिकट ये कटी है, लेकिन इन टिकटों के लिए हो सकता है इससे बेहतर कुछ सोचा हो पार्टी ने। पार्टी पे आला कमान जो भी बैठे हैं, बड़े पदाधिकारी हैं, पार्टी पे अच्छे डिसीजन लेते हैं वो लोग, वो कुछ बहुत कुछ सोच के लेते हैं। हमें कुछ दुख ज़रूर रहा क्योंकि पिछले कार्यकाल में राजवी साहब रहे, उनके साथ हम लोगों ने काम किया, अच्छा लगा और इस बार भी उम्मीद यही थी कि उनको टिकट मिलेगी, लेकिन इस बार दिया कुमारी जी को टिकट मिली। पार्टी ने, हम लोगों ने, सबने, जितने भी कार्यकर्ता हैं उन्होंने दिल से स्वीकार किया है और उनके साथ तहे दिल से हम लोग मेहनत करेंगे और सीट ये कम से कम ये मानिए कि 80 से 1 लाख वोटों से ये सीट जीत के bjp यहाँ से जाएगी। और हम तो ये चाहते हैं कि इस बार विद्याधर नगर विधानसभा CM दीया कुमारी जीते, क्योंकि इस सीट के लिए पहले से भी चर्चाएं होती रही है कि यहाँ से अब के सीएम चुन के जाना है और इस बार हमें जो चेहरा मिला है, हम मानते हैं कि इस बार rajasthan का सीएम हम लोग चुन के भेज रहे हैं यहाँ से।
आप ये बताइए कि क्या स्थानीय नेता नरपत सिंह राजवी के अलावा कोई bjp में है नहीं जो दिया कुमारी को यहाँ पर लेके आए हैं?
नहीं है तो बहुत, पर दिया कुमारी बेस्ट है और पार्टी का काम है, bjp ने अच्छी आदमी को टिकट दिया।
मैं, मैं भी तो की काम कराया लौट है।
नहीं, काम तो मैं भी कराया है, काम तो कराए है, तो ठीक है, उनको और कुछ जगह से दिए, तीन बार हो गए उनका यहाँ पे।
तो bjp नहीं आना चाहिए, लेकिन bjp से उसको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं वोट पर असर पड़ेगा, खेमेबाजी ज़्यादा बढ़ेगी?
नहीं आना चाहिए,
एक प्रदेश स्तरीय खेमेबाजी तो होती है, वसुंधरा वो चलता रहता है, बट यहाँ लोकल स्तर पर भी कहीं ना कहीं लगता है कि भाई इसको टिकट नहीं मिला, परिवर्तन करने चले, कहीं परिवर्तन खुद का ही ना हो जाए।
नहीं नहीं, परिवर्तन तो उन्होंने खूब किया था, बाकी <laughs> दिया जी को जिताएंगे हम तो बस।
मतलब आप तो कट्टर bjp हो।
कट्टर bjp है।
क्या कहेंगे आप, युवा हो, क्या सोचकर मतदान करोगे?
जी बिल्कुल, हम प्योर bjp को ही वोट देंगे। और मैं तो ये मानता हूँ कि यदि यहाँ से राहुल गांधी भी चुनाव लड़ेंगे ना दिया कुमारी जी के सामने, तो कम से कम एक लाख वोटों से हारेंगे।
मतलब आप चाहते हो कि कांग्रेस राहुल गांधी को उतारे?
यदि उतार देगी ना तो पक्के एक लाख वोटों से हारेंगे यहाँ से, ये मैं विश्वास दिलाता हूँ। और सभी मतदाताओं में काफ़ी उत्सुकता है, कार्यकर्ता बहुत उत्साहित है, यही कहना चाहता हूँ मैं आपसे।
मैंने विश्वास नहीं चलो दोबारा करता हूँ।
वोट करोगे ना उस टाइम क्या सोचोगे,
वोट कमल?
दिमाग क्या होगा, विकास, नाम?
नहीं नहीं, देखो विकास तो ऑब्वियसली विकास होगा, क्योंकि Diya Kumari ji down to earth है, मिलनसार है, सबसे मिलते हैं और काफ़ी इन्हें विषयों पे चर्चा वगैरह करते रहते हैं और काफ़ी अच्छा, बस ये कहना चाहता हूँ कि बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा उनको यहाँ से दिया कुमारी जी।
ये विद्याधर नगर की जनता है, दबी जुबान से बहुत कुछ बोल रहे हैं, लेकिन इनके अंदर कुछ और है, इनके अंदर कुछ खलबली है, शायद वो जाहिर नहीं कर रहे हैं। इनसे जान लेते हैं, खलबली अंदर बहुत कुछ है, जवाब नहीं दिया जा रहा। क्या लगता है कि वोट की चोट?
वोट ही पड़ेगा, चोट तो कांग्रेस को ही पड़ेगी, bjp तो वोट लेकर ही जाएगी। और जैसा कि अभी सभी और भी लोग बता रहे थे, मैं बताना चाहूँगा आपको और अश्योर करना चाहता हूँ कि मान के चलिए आप एक लाख वोटों से bjp यहाँ विन होगी।
देखिए, सेफ सीट है bjp के लिए, इसलिए दिया कुमारी को उतारा गया है। और यहाँ की जनता ये कह रही है कि bjp में कोई यहाँ पर जो टिकट परिवर्तन हुआ है, राजवी का कटा है, दिया कुमारी को दिया है, इससे कोई असर नहीं पड़ेगा। सेफ सीट है, दिया कुमारी यहाँ से जीतेगी। और यहाँ तक ये कहना है कि दिया कुमारी भावी मुख्यमंत्री भी बन सकती है। और कुछ युवा ये भी कह रहे थे कि राहुल गांधी को भी उतार दो दिया कुमारी के सामने, वो भी हार जाएंगे। ये जनता है, लेकिन देखने वाली बात ये होगी कि आने वाले विधानसभा में के चुनाव में विद्याधरनगर सीट से कौन विधानसभा की पटल पर जाता है। कैमरा सहयोगी मनोज के साथ विशाल शर्मा, जयपुर, rajasthan Tak.